सब्सक्राइब करें नेटी पहडी चैनल को और लाइक एंड शेयर करें वीडियो को मिड्साइज SUV सेग्मेंट में टाइड कॉंपटीशन देने आ चुकी है मारूतिय सुजुकी की ग्रैंड विटारा अफ्टर ब्रीजा मारूतिय सुजुकी का मोस्ट एंटिसिपेटेड प्रोड़क्त थी ग्रैंड विटारा जो की मार्केट में आप लॉंच हो चुकी है क्या इस में फीचर से सब कुछ आपको बताएंगे इस वीडियो में नमस्कार फ्रेंद्स वेलकम और वेलकम बाक तो आर चानल नेटिव पहारी प्लीज टेक अ मोमें तो सब्सक्राइब तो आर चानल 1.5 लिटर का आपको मिलने वाला है जेटा प्लस और अलफा प्लस मॉडल में ही आपको अवेलबल रहेगा टू विल ड्राइब के ऑप्शन के साथ तो 1.5 लिटर का इंजन है उसमें आपको फोर विल ड्राइब का भी ऑप्शन दिया गया है इसकी पावर टेम्स के अगर मै 141 अनम का टार के जनरेट करता है 177 वोल्ट की बैटरी भी पीछे दिकी है वहाँ पर इसमें प्लेस करी गई है अगर मैं फ्यूल एफशेंसर की बात करता हूं तो यह बोला जा रहा है कि एक सिंगल टैंक अगर आप भरा देते हैं तो उसमें करीब बन 1200 किलोमीटर यह चले में फ्रंट प्रोफाइल की बात कर लेते हैं तो फ्रंट एक्स्टिरियर लुक्स में तो ग्रांड विटारा टोटली सेंड आउट करती है अपने कॉंपटीटर्स के अगेंस्ट फ्रंट प्रोफाइल में आपको मिल जाते हैं थ्री पॉइंट शार्फ एलेडी डियारल्स ग्रिल की तरफ आते हैं तो ग्रिल में आपको ये ब्लाक ग्रिल मिल जाती है जिसमें आपको प्रोमिनेंट काफी जादा अच्छा क्रोम का काम देखने को मिलता है यहां पर आपको फ्रंट कैमरा मिल जाता है जो की 360 डिग्री व्यू एसिस्ट करता है नीचे आएंगे तो आपको skid plate यहाँ पर silver में मिल जाती है, तो front profile काफी ही dynamic और promising मुझे, side profile आपको check out कुराते तो start करेंगे roof के साथ, तो यहाँ पर आप देखते न, silver finishing में roof rails यहाँ पर प्रवाइट की जा रही है, panoramic sunroof, यह अंदर से हम आपको check out करेंगे, B pillar में blackout tape यहाँ पर दिया गया है, quarter glass area दिया है, जिससे आपको clusterfobic बिलकूर नहीं लगने वाला है, chrome की finishing भी हमें यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, even अगर आप देखेंगे न, complete chrome की line यहाँ पर from the A pillar all the way to the C pillar में दी गई है, सारे जो door handles है न, यह आपको body color मिलने वाले है, 45 liters की fuel tank capacity आपको Grand Vitara में provide की जा रही है, अब देखेंगे जो driver side door handle है और जो core driver side door handle है, यहाँ पर आपको request sensor दिये जा रहे हैं, over view के तरफ बढ़ते हैं तो देखें, body color, over view with integrated turn indicators, अब 360 degree camera view की बात चल रही है तो देखें जो दूसरी camera की positioning आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, side cladding हमें देखने को मिल जाती है, अब चारों ही जो brakes है न, आपको disc brakes यहाँ पर offer किये जा रहे हैं, 210 mm की एक अच्छी ground clearance हमें Grand Vitara में देखने को मिलेगी, wheel are cladding आप देख सकते हैं, piano black finishing में यह दी गई है, tires की बात कर लेते हैं तो Apollo की यहाँ पर tires दिये जा रहे है, diamond cut alloy wheels आप यह देख रहे हैं दोस्तों, profile अकर आपको बताऊं, 215 oblique 60R17, तो 17 inch के diamond cut alloy wheels Grand Vitara में आपको provide किये जाएंगे, rear profile में आपको क्या-क्या मिल जाता है, यह हम चेक आउट कर लेते हैं, सबसे पहले आपको यहाँ पर shark fin antenna देखने को मिलेगा, spoiler, high mount stop lamp, defogger, wiper यहाँ पर दिया गया है, नीचे आप देखेंगे तो Suzuki की बैजिंग, Grand Vitara यहाँ पर लिखा गया है, Strong Hybrid यह वेरियंट है, और यहाँ पर आपको 3D connecting tail lamps दिये गए हैं, जो काफी trend में हैं आजकल मार्केट में, नीचे आपको यह rear view camera देखने को मिलता है, जो कि 360 degree camera view एसिस्ट करता है, यहाँ पर आपको reflector, brake light और turn indicators मिल जाते हैं, साथ ही साथ इसमें आपको जो parking sensors हैं, वो भी दिये गए हैं, silver skid plate यहाँ पर दी गई, boot capacity चेक आउट कर लेते हैं, sufficient storage capacity दी गई है, क्योंकि यह strong hybrid model है, तो यहाँ पर battery की positioning है, जिसके वज़े से जो boot capacity है, वो थोड़ी कम देखने को मिलती है, यहाँ पर 12V का socket देखने को मिल जाता है, boot lamp यहाँ पर दिया गया है, और spare tire की positioning नीचे आपको देखने को मिल जाता है, sitting comfort की बाद कर लेते हैं, तो यहाँ पर आपको black leather right seats देखने को मिलती है, 3 adjustable headrest देखने को मिल जाते हैं, नीचे आप यहाँ पर देखेंगे, तो armrest देखने को मिल जाता है, with two cup holders, यहाँ पर आपको AC vents देखने को मिल जाते हैं, two types of USB chargers आपको देखने को मिलेंगे, A and C type, थोड़ा से storage यहाँ पर दिया गया है, उपर आपको इस बार panoramic sunroof दी गया है, और दोनों तरफ आपको reading lamps दिये गया है, passenger side door के हम बात कर लेते हैं, friends, तो यहाँ पर आपको door handles मिल रहे हैं, जो कि chrome में दिये गया है, silver ascent दिया गया है, black piano finish में, power window का control यहाँ पर देखने को मिलता है, leather का का काम किया गया है, soft touch, water रखने की जगा, speaker की positioning आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, front row seats और dashboard quality की बात करते हैं, तो देखें, leather seats यहाँ पर भी आपको offer की जारी है, adjustable headrest के साथ, और याद रखें, इस वाले model में आपको ventilated seats offer की जारी है, driver and co-driver, height adjustable lever के साथ, आपको driving seat offer की जारी है, दोस्तों, cushion और padding काफी अच्छी है, इसकी, यहाँ आपको लेके चलते हूँ, होडी heads up display जैसा आपने balino और आपने breeza में देखा था, same वही features में offer की जारी है, 360 degree camera view को यहाँ पर control दिया गया है, power button, engine charge stopper button यहाँ पर दिया गया है, AC event का design आप देख सकते हैं, piano black finishing में दिया गया है, और यहाँ पर भी रहे हैं दोस्तों, kind of soft touch, lathered finishing यहाँ पर offer की जारी है, door के side आपको लेके चलते हैं, twitter यहाँ पर आपको provide किया जा रहा है, silver, ascent यहाँ पर दिया गया है, chrome finishing के साथ, inside door handle, चारो ही power window के control, auto up and auto down, सिर्फ driver's ID आपको मिलेगा, lock unlock, overgram को manage काने के control, थोड़ी सा storage, soft touch यहाँ पर दिया गया है, leather finishing के साथ, stitching भी काफी अच्छी में यहाँ पर लग रही है, bottle holder की जगा यहाँ पर दिया गई है, map pockets, और speaker की positioning आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, steering wheel में दोस्तों के leather finishing यहाँ पर दी गई है, telescopic and tilt, दोनों ही feature आपको इस वाले variant में देखने को मिलता है, driving seat पे इस हम में आ गया हूँ दोस्तों, तो engine जो hood है न आपका, जो bonnet है, driving seat से easily visible होती है, fit and finish काफी अच्छी आपको देखने को मिल रही है, soft touch दिया गया, leather finishing के साथ, stitching आप देख सकते हैं, strong hybrid model है, तो इसमें आपको कुछ इस तरह का instrumental panel आपको देखने को मिलता है, power eco mode, फिर current speed आपका यह बतायाता है, outside temperature display, इसको manage करने के जो control है न, यहाँ पर आपको देखने के मिलते हैं, जब यहाँ पर आप चेंज करेंगे न, तो यहाँ पर आपका यह display हो जाएगा, tire pressure morning system आपको इसमें दिया गया है, mounted controls आपको देखने को मिल जाते हैं, multimedia के, calling के, Bluetooth connectivity के साथ आपको यह मिल रहा है, यहाँ राइटन साइड में देखेंगे न, तो यहाँ पर cruise control का feature प्रोवाइट किया जा रहा है, automatic headlamps आप देख सकते हैं, आपर प्रोवाइट किया जा रहे हैं, wipers, front and rear wipers के control आप इस तरह से देख सकते हैं, smart play, pro plus studio system आपको यहाँ पर प्रोवाइट किया जा रहा है, android auto, apple car play, bluetooth connectivity आपको इसमें मिल रही है, touch response भी इसका काफी शांदार रहता ही है, इन controls के थुरू भी आप touchscreen को manage कर सकते हैं, इस event का design आप यह देख रहे हैं, hazard light का switch, नीचे के दरफ आते हैं, आपको प्रोवाइट किया जा रहा है, इसके controls आप देख सकते हैं, front and rear defogger के control आप देख पा रहे हैं, दोस्तों, नीचे traction control का button आपको दिया गया है, 12 volt का socket, USB charging का slot यहाँ पा दिया गया है, wireless charger इसमें आप दिया जा रहा है, automatic transmission है, तो उसका lever आप देख सकते हैं, modes आपको check out कराते हैं, देखे, EV mode, अगर आप गाड़ी को EV में चला जाते हैं, तो इस mode के तुर आप चला सकते हैं, 8 से 10 km आपकी चल जाती है, बागी आप petrol में आपको उसको switch कर सकते हैं, अब drive mode पर ध्यान दीजिए, अब जब मैं यहाँ पर change करूँगा न, तो देखे, आपका ये instrumental panel में भी आपका दिखा जाता है, तो power mode, eco mode, आप कुछ इस तरह से ये change कर सकते हैं, और ग्राफिक्स और colors भी यहाँ पर change हो जाते हैं, और feature आपको check out कराते हैं, आपके दो beverage holder की जगा मिल जाती है, armrest दिया गया है, sliding, इसका storage भी आपको check out कराते हैं, ठीक है, अच्छा यहाँ पर storage प्रोवाइट किया जा रहा है, glove box बढ़ते हैं, तो यहाँ पर हम देखते हैं, यहाँ काफी बहतरीन storage मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहा है, sun visor के तरफ अगर हम देखते हैं न, जो passenger side sun visor है, तो यहाँ पर हमें vanity mirror offer किया जा रहा है, halogen में आपको यह front cabin lamp offer किया जा रहा है, sunglass holder भी इसमें दिया गया है, automatic IRVM आप देख सकते हैं, इसमें आपको offer किया जा रहा है दोस्तों, highlighted point है वो है इसका panoramic sunroof, तो इसका जो control है, आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, one touch है, जैसे आप इसको प्रेस करते हैं, तो यह जो shield है आपकी पीशे हो जाती है, आप देखे कितना यह glass area cover करता है, कितना यह खुलती है, तो करीबन आप मान के चलिए, देखे, यहाँ पर, तो काफी broad यह sunroof open यहाँ पर हो रही है, driver's side sun visor में हमें, vanity mirror with आपका illumination दिया गया, इन ओल Grand Vitara काफी impressive लग रही है, definitely यह buyers को attract करने वाली है, आप भी अपने nearest dealership या नेक्सार शोरूम में इस वहिकल को definitely check out कर सकते हैं, अगर आप Bengaluru में हैं, तो आप Mondovi Motors यलंका में आ सकते हैं, जिसकी contact details description में दी गई है, so that's all for today friends, thank you again for watching this video, have a great day,